दोस्तों सत्यमनार सिंग आकेडमी को और हीत एक और वेटर बीडिए सवाथ है तो दोस्तों आज के बीडिए में हम लोग पढ़ेंगे live vaccine उसमें हम लोग पढ़ेंगे bcg लोस्त्राइं कर दोस्तिमाद बैंकर का लिथ ग्रbug कर दिया से पहले जानेंगे इसमें नमर मीज़ देके लिखी खिएगा कि बीसी जी गया है कि लाइव दैक्सीन है कि है लाइव की से फुल्फरम होता है फुल्फरम से भी कोश्चन बनता है तो इसका फुल्फरम होता है बेसीलस क्या चीज बेसीलस कल्मुनेट फुल्फरम होगा BCG क्या है एक लाइब फुल्फरम बेसिलास कल्मुनेट गियूरीन उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि BCG कॉप दिया जता है क्वेश्चन किसे बनेंगा वेन तोगी क्या चीज मतलब कॉप इसको कॉप डिया जाता है चैसे बैसी चैंसे बैकसिन को दिया जाता है एट बर्थ एट बेर्थ हैट बर्थ कहाएक ओने का मतलब के मतलब कि एक साल के अंदर इसको दे ही दे देना किसी भी हर हालत में को दे देना आपको एक साल में अगर नहीं दिये तो फिर आपको नहीं देना है अब देखिए भैक्सिन तो दे दिये ठीक है बचा को दे दिये अखिर दिये तो कहां पर दिये पैर में दिये हाथ में दिय तो यहां दिए तब सबाइस का साइट मतलब जुग शक्त जीक कितना इमेल जाता है तो इसका कीतुना डिया जुग सुंगலिकों प्लटी जाता है किना की समय 0.05 ml देखे दूग को क्वेस्टन बनेगा समझिए यहां पर क्या लिखे हैं देखे कब दिया जता है या तो बर्थ पर दीजिए या फिर एक साल के अंदर दीजिए दो चीज लिखे हैं या तो बर्थ पर दीजिए या फिर एक साल के अंदर दीजिए बर्थ क्या मतलब कि एक से चार पाच दिन के अंदर दे जब एक से चार पाच दिन के अंदर देंगे यहां पर क्वेशन बनेगा जब बीसीजी भैक्सिन को एक से चार पाच दिन के अंदर में देंगे तो 0.05 एमेल देंगे लेकिन जब उससे ज्यादा हो जएगा 28 दिन से ज्यादा हो जएगा तब उसका quantity बढ़ेगा इससे डबल हो जागा है यहांनि कि 0.1 एमेल देंगे ओन इमेल कब देंगे जब हम बर्थ पर नहीं दे पाएंगे, कब नहीं दे पाएंगे, बर्थ पर ये बैक्सिन को नहीं प्रवाइड होगा, तब एक महिना के बाद जब ये BCG बैक्सिन को देंगे तो इसका क्वांटिटी डोज बढ़ जाएगा, 0.05 से बढ़के, डबल डोज हो गया, कितना हो ग पर निकी कौन से रोग को बचाता है, क्या करता है, तो यहां पर लीखिएगा, कि BCG बैक्सिन जो है, यह हमें TB से बताता है, TB के मतलब Tuberculosis, क्या होता है? Tuberculosis, Tuberculosis से बचाता है, ठीक है, BCG क्या करते है? प्रिवेंट फ्रों टुर कोलोसिस यह किस से बचाते हैं हमें टीबी से बचाते हैं आप देखिए बीसी जी भाइग्सिन जो है इसका इस्टोरिंग टंपरेचर मतलब कि इसको कितना डिगरी सेल्सियस पर इस्टोर करके राखते हैं स्टूरिंग्सन को कितना डिगरी सेल्सियस टुर करके रखते हैं कि इसको रखता है दूससे आठ डिगरी क्या रखते हैं इसटोर करके रखता है एष्टोर करका जाता है ठीक डिभीशी गशीन को यह कि सारा प्लार यह बसुंचाम बभी सेल्पन श्रक्राओ kidney Cash required कीلة का फूलफरं क्या होता है पैसिल्स कलमुनेक्श फूलफरं होता है उसके बाद इसको कॉप नीँद ये जविक सिए उसको देंगे हम यह में तो एक साल के अंदर में उसके बाद तो भाया हाथ पर दीए जता हैREE दिया जाता है दोस्त कितना होते हैं इसको कितना देंगे तो 0.05 कितना देंगे 0.05 MBCC भेटें को देंगे कर देंगे है टींगो बार्थ मतलब बाचाइजणम लिया अथाइस दिन गान दर में भैसन दे रही है तब देंगे जिरो 005 यदिए 28 दिन बात देंगे क्यिंकि एक साल तक हमको टाइमेश देदेना है 28 दिन के बात देंगे तो बढ़ जाएगा 0.05 से बढ़ के 0.1 हो जाएगा कब होगा जब बर्थ पर 28 दिन के बाद देंगे तो मितना को देना होगा उसके अब में लुक पढ़ें कि एक बंचाता है टिवर क्लोसे से कि बाचा तरह बाचाता है इसका टूरेश अपरेचडर कितना उते बहुँता बो तो दूसत्य बाइक फिसल्शियष सरथ होता है अब तो वहां पर दागी हो जाता है बाया हाथ पर इसकार छोड़ते तो वह इसकार कितना दिन में छोड़ता है बीसी जी इसकार कितना दिन में छोड़ता है इसकार तो देखिए एक एसकार जो होगा वह पर्मानेंट इसकार किया होगा पर्मानेंट पर्मानेंट इसकार जो होग वह दू मन्थ पर आएगा कितना मन्थ पर दू मन्थ मतलब कि यह भैक्सीन जो भी सीजी हम लोग दी है वह दू महिना के बाद पर्मानेंट बच्चा के छोट बच्चा जुराएगा उसके बाएं हाथ पर एक दागी दीखेगा जो कि वह लाइफ टाइम रही जाता है अब द इंट्राडर्मल इंट्राडर्मल इंट्रडर्मल और एंट्राडर्मल का तर्स ना डिगरी एंगल होता है यह थी होता है इंगल 15 डिट्री इंगल prince दीगरी पर दिआ जाते यानिकि फिसकी इसकीन हो गया तो यहां से देज़ें है नाइंटी यहां पर बीसी जी का इस्ट्रेंट क्या है इस्ट्रेंट का मतलब कि इसका क्या ताकत है तो वह ब्रयाद दानी क्या चीज है दानी है 131 यह भी क्वेश्टन आया हुआ है अब देखिए बीसी जी के बारे में हम लोग ठोड़ा रिवीजन करते हैं पेफुल्फरम क्या बता हैं बेसिलास कल्मीनेट गूरीम को नहीं बीसी जी को कहां दिया जाता है कहां कमतलब की किस अंग में दिया जाता है तो का साइट कहां लिखे का साइट लेफट बीस से भी सीजी दी नहीं भूलिएंगा सब्सक्राइब इंट्रायदर्मल का अना उपरे हिसा में इन्टराफ कर मतल्ब एंगल कितना क्यांतो फ्रिश chick tuvo का इंग्वल described उसके बाद पड़े कि जीवंग को कितना डिगरी सेलसियस और पमान पրने श्टोर करके रख कखा जते हैं तो यह 2-8 डिगरी मतलब की शीब टो आयल आइलार के फुल फ्रम क्या होजता है आइस लाइन डी जेह क्या चीज आइस लाइन रेस्टेयु जेटर इसका इसके तो होना चाहिए भया आइस लाइन रेफ्रिजेटर का दूसरे अग्री सेल्सियस अब यहां पर देखें एक और कोश्चन बनेगा कि बीसी जी किस फ़र्म में आता है तो बीसी जी पाउडर फ़र्म में आता है किसके फ़र्म में पाउडर फ़र्म में आता है यह पाउडर के फ़र्म में आता है अब देखें बीसी जी को क्या है भी अब पाउडर के फ़र्म में आता है तो इसको गोलना परेगा अब तो पानी में नहीं गोला जाता है बीसी जी को नर्मल से लाइन में गोला जाता है किसमें गोला जाता है नर्मल से लाइन यानि की एनेस में भोला जाता है एनेस का फुलपरम क्या होगा नर्मल से लाइन क्या होगा नर्मल से लाइन जेके आप लोगों को इतना क्वेस्टन बीसीजी के बारे में बता दिये बीसीजी बैक्सिन किस फर्म में आता है तो पाउडर फर्म में आता है य से जी को किस में रखा जाता है आइस लाइन डेफरीजेटर में इसका टेमप्रेचर दोसे आफ डिग्री सल्चियस एक और क्वेशन में ने गा कि बिसी जी द्यान दीजी एक पेपूल आता है मतलब कि वो टेमप्रेरी एसकार रहेगा मिट जाता है एक होते पर्मानेंट एसक चोड़ता है तो चोड़ेगा दो मनत के बाद कर तो दो मन्त पर पर्मानेंट चोड़ता है उसके बाद हम लोग पड़े विसी जी कब दिया जाता है तो अट बर्थ दीजिए या फिर एक साल के अंदर में दीजिए इसका स्ट्रिंड क्या है ताकत क्या है तो दानीस-131 फ बीसीजी का फुल फ्रम बेसिलास कल्मिनेट गियूरीन होता है कहा दिया जाता है लेफ्ट आर में दिया जाता है डोज क्या होगा जब जनम पर देंगे 0.5 ml 0.05 ml देंगे और जब एक महिना के बाद देंगे तो वहीं डोज को डबल कर देंगे 0.05 के डबल कीजिए तो हो जाएगा 0.1 ml यति बर्स पर नहीं दे पहें तो यह कंप्लीट जनकारी था बीसीजी वैक्सिन के बारे में तो आसा करते हैं कि यह वीडियो उसे आप लोग बीसीजी के वैक्सिन के बारे में सारा चीज समाज गये होंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जाहिन बंदे मातर होंगे